Hello everyone, welcome back to SSM Math and percentage का previous year question सरी सरी रहाए है The ratio of the numbers of boys to the girls in a village is 3 to 2 If 30% of the boys and 70% of the girls appeared in the examination The ratio of the number of the villagers appeared in the examination so that To that not appeared in the same examination मतलब examination में appeared हुए इतना और not हुए इतना हमने क्या कहा जब भी ऐसा 30, 70 ऐसा बड़ा बड़ा परसेंटेज दिया हो रहा है तो आप एक काम करो 300 जने boys है 300 जने boys है और 200 जने girls है ठीक है ध्यान से देखना Appearth कितना हुए सर boys का 30% मतलब सर 30, 90, 90 जने Appearth हुआ तो यह Appearth तो not Appearth कितना हुआ सर 210 जने not Appearth ठीक है अब देखो इसका क्यों 300 से माइनस कर दिये अब इसका क्या है सर 200 जने girls है तो उनमें से 70 जने Appearth हुआ तो 70% मतलब साथ दुना 14, 140 जने Appearth हुआ ठीक है तो 140 जने Appearth हुआ तो non Appearth कितना हुआ सर 60 जने हुआ अब ध्यान से देखो हमें क्या निकालना है सर Appearth का Ratio Appearth के साथ not Appearth का Ratio तो Appearth कितना हुआ सर 140 प्लस 90 is to not Appearth कितना हुआ सर 210 प्लस 60 तो हम लोग क्या करता है इन लोगों को जोडते है तो कितना होता है 250 इन लोगों को जोडते है तो कितना होता है 270, तो कट गया, कट गया, 25 is to 27 is the correct answer, ठीक है, अच्छा, 9 चा 20 होता है, 9 चा 20, 23 is to 27 is the correct answer, option number 2 is the correct answer, सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, साथ में, बिल आइकन को प्रेस करना है, ताकि नए वीडियो के सारे आपडेट आपको आते रहे, ओके सर, तैंक यू, बावाज, स्टे टून फॉर नेक्स्ट क्लास,